Hello mommies, welcome back to my channel. पुराने समय से ही बच्चों की कई सारी समस्याओं को दूर करने के लिए ग्राइप वाटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो आज इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि बच्चों को ग्राइप वाटर देना सही है या नहीं है, कब देना चाहिए, साथ ही कितना देना चाहिए और हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सबसे पहले हम बात करते हैं कि बच्चों को ग्राइप वाटर देने के क्या फ़ायदे हैं। सबसे फर्स्ट पॉइंट है, अगर बच्चे को बार बार गैस की समस्या होती है तो ग्राइप वाटर देना एक अच्छा ऑप्शन होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चा अगर खाना नहीं खाता है, बच्चा अगर दूध पीता है और उसे उलट देता है या दही जैसी उल्टी करता है तो इससे भी ग्राइप वाटर जो है बच्चे को राहत दिलाता है। साथ ही अगर बच्चे को बार बार बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही है, उनके पेट में दर्द हो रहा है या पेट में किसी भी तरीके की समस्या हो रही है तो ग्राइप वाटर देने से बच्चों को रिलीफ मिलता है। जनरली जब हम बेबी को सिक्स मंथ से सॉलिड देना स्टार्ट करते हैं तो बच्चा कुछ चीज़ें हैं, क्योंकि यह बच्चों के लिए न्यू एक्सपीरियंस होता है तो बच्चा उन कुछ चीज़ें हैं जिन्हें आसानी से डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, उस समय भी ग्राइप वाटर जो है बच्चों की डाइजेशन में मदद करता है। साथ ही बच्चों की टीदिंग में भी ग्राइप वाटर देने की सलाह दी जाती है। इससे उनके टीदिंग के टाइम जो पेन होता है उससे उन्हें रिलीफ मिलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि बच्चों को ग्राइप वाटर कब से दें। तो ग्राइप वाटर बिल्कुल नेचुरल इंग्रेडिएंट से आयुर्वेदिक मेडिसिन है बच्चों के लिए, जिसमें सौंफ, अदरक, कैमो ऑयल, मुलेठी, दालचीनी बिल्कुल नेचुरल इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करके बनाया जाता है। बच्चों की गैस की समस्या अगर बहुत ज़्यादा होती है, बार बार होती है, तो एडवाइस दिया जाता है कि बच्चों को ग्राइप वाटर देना शुरू कीजिए। लेकिन अगर हम डॉक्टर की बात करें तो अकॉर्डिंग टू डॉक्टर एक महीने से छोटे बच्चे को ग्राइप वाटर बिल्कुल नहीं देना चाहिए। और साथ ही अगर बच्चा छः महीने से छोटा है तो उसे बाहर से हमें कुछ भी नहीं देना होता है, सिर्फ फार्मूला मिल्क या फिर माँ का दूध ही देना होता है। तो अगर बहुत इमरजेंसी ना हो तो कोशिश करें कि आप बच्चों को ग्राइप वाटर सिक्स मंथ के बाद ही दें, क्योंकि ज़ीरो टू सिक्स मंथ वो स्टेज होता है जब बच्चों का डाइजेस्टिव सिस्टम का जो है वो विकास हो रहा होता है। और अगर आप उससे पहले बच्चे को ग्राइप वाटर देते हो या कुछ भी बाहर से देते हो तो हो सकता है कि वो बच्चे के इंटेस्टाइन को अफेक्ट करे। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों को ग्राइप वाटर कब दे, तो फीडिंग फीड कराने के बाद या फिर बच्चे को खाना देने के बाद आधे घंटे के बाद आप बच्चे को ग्राइप वाटर दे सकते हो। अब बात करते हैं कि कितना देना चाहिए। अगर न्यू बॉर्न बेबी है तो आप बच्चे को 2.5 ml दिन में तीन बार दे सकते हो। अगर वन टू सिक्स मंथ का बेबी है तो आप 5 ml one spoon दिन में तीन बार दे सकते हो। अगर बेबी सेवन टू ट्वेल्व मंथ के बीच है तो आप 10 ml it means two table spoon दिन में थ्री बार दे सकते हो, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना दें। अगर बच्चा एक से तीन साल के बीच का है तो आप उन्हें पंद्रह एम एल यानी तीन चम्मच दिन में तीन बार दे सकते हो।
अब हम बात करते हैं कि ग्राइप वाटर देते वक्त किन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए। सबसे फर्स्ट पॉइंट, बच्चों को ग्राइप वाटर देने से पहले उसके कंपोजिशन को ज़रूर चेक करें। कुछ ग्राइप वाटर होते हैं जिसमें अल्कोहल और शुगर का इस्तेमाल होता है, जो कि बच्चों को नुकसान पहुंचा सकता है। तो आप वुडवर्ड का ग्राइप वाटर इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि बहुत पुराने समय से इस्तेमाल होता आ रहा है और वो शुगर और अल्कोहल दोनों फ्री होता है। साथ ही जब भी आप बच्चे को ग्राइप वाटर देते हो तो उसे अच्छे तरीके से शेक शेक कर लें। शुरुआत में बच्चे को बिल्कुल कम मात्रा में दें, क्योंकि बच्चों के लिए न्यू एक्सपीरियंस हो सकता है कि बच्चे को सूट ना करे, बच्चे को एलर्जी हो जाए, इसलिए शुरुआत में आप बिल्कुल कम मात्रा में दें। और अगर बच्चे को में कोई भी सिम्टम शो नहीं करता है तो आप इसे कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है, आप ग्राइप वाटर को आदत बिल्कुल ना बनाएं कि बच्चे को कुछ भी समस्या हो रही है तो आप तुरंत ग्राइप वाटर दे दिया। इमरजेंसी में ही देने की कोशिश करें, जब कोई नेचुरल रेमेडी काम नहीं कर रही है तो ही बच्चे को ग्राइप वाटर दें। साथ ही छोटी छोटी चीज़ों के लिए आप दवा का यूज़ ना करें, हो सके तो नेचुरल रेमेडीज से ही बच्चे को ठीक करें। Thank you friends, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और भी मदर्स के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।